बुर्बाइब दी इस्ट्रेंट्स ऑफ क्लास 4 आज हमनों पढ़ने वाले ही यूनिट 2 आवर बॉडी का चैप्टर 2 ठीक है केरिंग फॉर सेंस ओर्गन्स चैप्टर का नाम है आपके जिसका मतलब है हमारे सेंस ओर्गन्स की हम कैर कैसे कर सकते हैं फर्स्ट अफ और बॉडी इस मेंड़ फ़एंट पार्ट्स ओफ ऑर ओर्गन्स हमारे बॉडी जो है इस इर नोस टंग इसकिन जिन में से हमारे आइज आ आखे येर कान नोस नाग टंग जीब और स्किन होती है Let us learn about them in this chapter इनके बारे में ही आज जानेंगे हम Skin देखें, skin क्या है अब इसमें दिया हुए Look at Raj, Raj को इसमें देखें ठीक है, Raj है He is shaking hands with his friend Pavan, अपने friend Pavan से हाथ मिला रहे है He filled the handshake of his friend with help of skin Skin के help से उन्होंने handshake को feel किया अपने friend के In other words, दूसरे words में अगर बात करें No, only Raj, all of us feel a person touch with our skin Our skin also tell us whether an object is hot, cold, rough or smooth when we touch it देखें के ओ राज की बात यहां पे नहीं हो रही है हर एक person, अगर जब कोई भी person हमें touch करता है हम सब को, तो हमारे skin से ही पता चलता है ठीक है, our skin, जो हमारा skin होता है वो हम weather के बारे में बताता है कोई भी चीज गरम है, ठंडी है, rough है, खुरदूरी है या smooth है, बहुत ज़्यादा plane है जब हम उसको touch करते हैं तब हमें पता चलती है But how do we feel this sense of touch हम कैसा feel करते हैं इस sense को touch के ठीक है, और entire body is covered by the skin हमाई जो entire body होती है, वो skin से covered होती है And there are many nerves under the skin Skin के अंदर बहुत सारे nerves होते है When our body touches someone or something जब कुछ भी हमाई body चूती है, किसी को चूती है The nerves located just below the part of skin get pressed, वो दबती है, ठीक है Consequently, they send message to the brain immediately और इसके साथ वो जो nerves होते हैं हमारे, वो brain को पहुचाते है Message, तुरंत, then the brain tells us whether the object was smooth, rough, hot or cold ता हमारा brain जो होता है, वो हमें बताता है कि हमारा जो object है जिसको हमने चुआ है, rough है, smooth है, ठीक है कि ठंडा है, गरम है, क्या है Intrally, touches are two types दो तरह के touch होते हैं, good touch होता है, दूसरा bad touch होता है All the touches which make feel warm and comfortable are good touches जो हमें अच्छा feel कराता है, warm feel कराता है, वो good touch होता है For example, we feel good when somebody hugs or kisses us जो हमें कोई kiss या hug करता है, तो हमें अच्छा लगता है तो I hope आप लोग ये topic समझ में आया होगा, thank you so much, have a nice day